आज हम हिंदी में एक नया लेशन पढ़ने चाह रहें हैं लेगिन नया लेशन पढ़ने से पहले हम थोड़ी सी डिसकस करेंगे कि यह जो लेशन है उसमें क्या है तो यह लेशन है वह एक कहारी तो वह कहारी बहुत ही इंट्रेस्टेंग है क्योंकि इसमें एक जानवर की बाती है आपको बता है कि हम जो मनशिया होते हैं उसे अलग अलग जो प्राणी होते हैं जानवर होते हैं उसे पालने का बहुत सोख है तो कई मनशिया यानि कि हम कभी बिल्ली को भी पालते हैं कभी जो गुत्ता होता है उसे भी पालते हैं कभी बैस गाई बकरी आदी उसको भी हम अपने घर पे पालते हैं यानि कि बहुत सारी ऐसे लोग होते हैं जिने उत्ते पालने का बहुत सौक होता है मेरे घर पे भी एक उद्दा था चुटा सा उसका नाम मैंने रखा था तौमी तो वो बहुत ही अच्छा था और बहुत ही त्यारा था और वो हमारे इसारे को भी अच्छी तरीके से समझ जाता था कि हम उसे क्या कहना जाते हैं और मुहमेड क्या कहना जाते हैं वो बोल नहीं सकता है लेकिन हमारे गीन सारे को वह अच्छी तरह के ससंद सकता है तो एक मेरे घर से टोन पर लेकिन एकाशोंर्श लेकिन नहीं से सब्सक्राइब हो गया और वह घया है। हाँ मैंने भी उसके एक मह भी मेरे घर पर लगाई है अब हिमें आको अब कोके शहले लेकिन मैं आपको सिर्फ इतना बदना चाहती हूं कि एक छोता सा जो जानवर है उसके प्रति हमारे कितना लगाओ है और उसको भी हमारे प्रति इतना लगाओ है कितना गहरा सबंद है एक मनुश्य और एक जानवर के बीच में तो आज हम ऐसा ही एक खुटा और एक बंचारा उन दोलों के बीच में कितने गहरी कितना गहरा सबंद है उसी का लेशन हाज हम पढ़ने जा रही है तो आप उसे ध्यान से सुनिये और समझेने का प्रयाइपन क तो एक बंज़ारा था लेकिन यह जो लेसंट है उसमें बंज़ारा था आको पता है कि पहले ने प्राजेल समाई में क्या करते हैं वह एत गाउं से दुसरे गाउं जाते थे और अपना जो महाल सामन है वह लाने और ले जाने का कान करते थे और यही उसका व्यापार्वी था, तो एक उत्तर गुजराद में पातन जिल्ले में रधरपुर नाम का एक छोटा सा गाउं था, उसमें एक अग्बंजारा था और एक तालाब था, तो वहां एक तालाब था और पास में एक तत था, वहां पे एक पुत्ते की समाधी बनाए गई थी, रधरपुर गाउं पे तालाब की किनारे एक तत के पास पुत्ते की समाधी बनाए गई थी, और वह पुत्ते की समाधी आपको आश्यरी होगा, कि मनुस्य की समाधी बनाए जाती है, क्योंकि मनुस्य एक मनुस्य है और जान्वर की कभी कोई हम समाधी नहीं बना तो वहाँ पे जो खुद्दा बढ़ गया था उसके लिए समाधी बनाई गई थी तो हमारे लिए वो आसरे की बात होगी क्योंकि कुद्दे की कोई समाधी नहीं बना था लेकिन एक बंचारा है उसके लिए वो खुद्दा खुद्दा नहीं था लेकिन वो एक मनुसियर की ज जानने वाले हैं तो यह बहुत ही प्यारा और इंट्रेस्टिंग यह कहानी है तो आप उसे ज्ञान से सुने पूरानी जमने में ग्यापार का सामान लाने और ले जाने का काम बंज्यारे करते थे पूरानी जमने में यानि कि जो पहले की समय में जो सामान लाने और ले जाने का काम कौन करते थे बंज्यारे करते थे अभी के हाल में जो सामान लाना और ले जाना वो कौन करता है हम यानि कि कोई भी गाड़ी में लाने और ले जाने का काम होता रहता है लेकिन पहले के समय में जो सामान लाना और ले जाना कौन करना था बंचारे करना थे एक बंचारा था बंचारा यानिकि एक वीचरती जाती यानिकि वीचरती जाती का मनलब है एक जगा से दूस्वी जगा जाना ब्रह्मन करना तो एक बंचारा था बंचारे को तो आपने दे सामान लादकर सहरों में लाने और ले जाता था एक बंचादा था आपने देखा ही होगा उसके इपर माल सामान लादकर ले जाता था लादना यानिकी उसके उपर बहुत सारी चीजे रखना कर दो अबाल सामान लाटकर सहरों में ले जादा था सहरों में ले जादा था क्योंकि वहां पे उसकी जो चीज है वो उसे बिच्चता था वहां से मिस्री गूड मसाले अनी बुरकर गाओं तब ले आदा था यानि कि जो सहर था सहरों में उसे वो चीजे लेता था मिस्री मिस्री का मतलब होता है सत्कर या चीज गूड मसाले यानि कि जो मसाले हम यूज करते हैं वो भी सहर से लाता था और वो गाओं में बेच्चता था लाकों का व्यापार था उसका उसका जो व्यापार था क्या था सहर में जाना वह बहुत सारी चीजे लाना और गाओं में बेच्चता तो यह जो भ्यापार था वो तो उसका व्यापर था इसलिए लोग उसे लाखा बंचारा करते हैं लोग इसलिए उसे क्या कहते थे लाखा बंचारा उसका जो व्यापर था वो लाखों का था इसलिए उसका नाम पढ़ गया लाखा बंचारा वो एक बंचारा था लाखा के पास एक सुन्दर कुट्ता था अब इसके पास एक छोटा था यानि कि बहुत ही प्यारा कुट्ता था तो कुट्ता बड़ा वफादार था आपको बता है कि कुट्ता जो था वो कैसा था बहुत ही वफादार वफादार यानि कि जो जानवर होते हैं वो वफादार ह कभी स्वार्थी नहीं होते हadore हिसे हमार हमारी जरूरत होती है तब क्यों सोनabout सबेंद्रभगे हमेंIt ऐसे नर्ग होते हैं तो जो कुर्दा था वह बहुत ही वफा दार दा राण को बंझारे की पड़ाप की रखवाली करदा था जब रात होती है तो रात की समय वो बंजारे की पड़ाओ की क्या करते थे रखवाली करते थे यानि की पड़ाओ का मतलब होता है जो हमें रात की यानि की समय व्यादित करने के लिए हम जो बनाते हैं उसे पड़ाओ कहते हैं तो वो राज जाक कर उसकी जो पढ़ाव है बंजारे की उसकी रखवाली करता था अगर चोर लुटे पढ़ा की तरफ आते दिखाई देते तो कुद्दा मुख भगकर उन्हें दूर भगा देता था अगर वहाँ पे कोई चोर या लुटेरा दिखाई दे तो वो भगकर उसे भगा देता था कितना वखवादार ये उद्दा है बंजारे अपने कुद्दे की वखवादारी से बहुत खुस था ये जो बंचरा था, वो अपने कुत्य की जो अफादारी है, वो जो काम कर रहा है उसे बहुत ही खुश्ष था. उसे उसे अथिक कुछ नहीं चाहिए था. एक बंचरा एक बाद बंचरा वियाफर में माल खा गया था. आपको पता है कि समई बदलता रहता है। जैसे कि हमारी हाल में जैसी परिस्थिती होती है वैसी कि वैसी नहीं रहती। तो एक दिन क्या हुआ कि जो बंजारा था उसका जो भ्यापार था वो नीची जाने लगा याने कि उसे बहुत ही उसमें खोट आने लगी याने कि उसका भ्यापार नीचे गिर गया और वो बहुत ही उसे नुक्सान हुआ और रूपियों की जरूरत आ पड़ी उसे पैसों की जरूरत पड़ी वहां राधानपूर के एक सेथ के पास पहुंचा उसने अपनी बात बताया और राधानपूर नाम का जो गाम था उसमें एक सेथ रहना था वहां उसके पास गया और उसने उसे पैसे मागे उसे अपनी ज सेथ ने कहा रूपिय तो मैं ने दूँगा मगर उसके बडले में तुम मुझे क्या गिर्वी दोगे लेकिन जो सेथ था उसने उसे मदद मागी थी वो मदद वो देने के लिए तया तो हो गया लेकिन बडले में वो उससे कुछ चाहता था कि मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा लेकिन तू मुझे क्या गिर्वी दोगे लाखा बोला सेथी जी मेरे पास फूटिक कौड़ी भी नहीं है जो बंचारा था वो सेथ से कहने लगा कि सेथ मेरे पास तो अभी फूटिक कौड़ी भी नहीं है एक भी पैसा नहीं है मेरे पास मैंने व्यापार में सब कुछ खो दिया आपको पता है कि जो हम व्यापार करते हैं जो भी कुछ धंदा याने कि नौकरी कुछ करते हैं तो उसमें हमें कभी-कभी फाइदा भी होता है और कभी-कभी नुक्सान भी होता है तो पहले तो लांखा बन जा रहा था उसे लांखों का व्याफार था, उसको बहुत ही फाईदा होता था, लेकिन एक समय अशा आ Shout 기 uniquely बहुत ही नुक्सान हो गया, ऑर उसके पास एक food, और भी नहीं बची तो उसको व्याफार था उसमें उसना बहुत भी मुक्सान हो गया और उसके पास एक भी पैसा नहीं रहा इसलिए वो सेट के पास मदद के लिए गया है मेरे व्यापार में सब कुछ खो दिया है जो बंजारा है वो उसे कहता है कि मैंने अपना अप्रापार करने के लिए उसमें सब कुछ हो दिया है मेरे पास अभी कुछ नहीं बचा मेरी जबान पर विश्वास रखे जबान यानि कि मुझे कहता है वो कि मैं जो अभी बोल रहा हूं पर पमस्वास रखे और मुझी रूपिये हैं डे दीजिए में आपके के पुरी रागम सूध्षमेट एक साल में रही कुका दूगा TVs प्रयाश कर रहा है कि मुझी मेरे उपर मिसमास करें कि मैं आपका जो पैसा है सूध समेट लौता दोगा सूध समेट या रही सूध का मतब होता है एक साल में ही चुका दोगा वो एक साल में उसका जो पैसा था वो उसे दे देगा जैसा वो कहने लगता है सीथ बोले कोई बात नहीं तुम्हारे पास यह तो कुद्दा है सीथ बोले कि कोई बात नहीं तेरे पास पैसा नहीं है तो मुझे पैसा नहीं चाहिए लेकिन तेरे पास यह कुद्दा तो है तो तूम इसे ही जमानट की रूप में रग देदो वो क्या कहने लगा कि बलेगे तेरे पास पैशा नहीं है लेकिन तू जमानेर की तॉरफन ये कुट्डा तो रख सकता है ना जब तू सारे रूपिये लोटा दोगे तभ میں भी तूँ ये कुट्डा वापस देदूगा कि तू जब मुझे मेरे पैसा लोटा देगा तो मैं भी तुम्हारा यर्पुता है तुम्हें देदोगा बंज़रे को दूप तो बहुत हुआ अपने पुते को देने में उसे बहुत ही दूप हुआ क्योंकि वो बंज़रे उसे कुछ एक ही उसका जानवर यानि कि उसे बहुत ही लगाओ था वो उसके बिना नहीं रख सकता था तो वो उसे जमानत की तौड़ पर कैसे रख सकता था तो उसे बहुत दूप हुआ मगर कोई चारा नहीं था रूपिय लेकर वहां चला गया और जो खुता था उसे जमानत की तौड़ पर उसने सेथ के पास रख दिया और वो पैसे लेकर वहीं से निकल गया कुछ दिन बिते एक बार सेथ ने कहा चोरी हुई कुछ दिन बित गये और सेथ के यहां चोरी हुई सेथ के यहां चोरी होना पुत्ते ने चोरों का पिछा किया जो जुट्दा था वो बहुत वफादार था वहाँ जो चोर था उसके पीछे पीछे गया और जोरोने जो माल सामन ले गये थे वो जंगल में नीची जमीन में गार रिया था जो सामान था हो और कुट्टे ने वो सब देख लिया था वहां से 9, 2, 11 हो गए कुट्टा वहां मौंग होकर सेट को बताने लगा कि कुट्टेरे ने आपके दुपान को तोड़ कर माल उठा ले गए 9, 2, 11 होने याने कि वहां से भाग जाना तो कुट्टा वहां भगकर जो सेट था उसे कहने लगा कि जो चोर है उसने आपके माल सामान को वहां से चोर ले गए है तो students, सेट को हक्का भगका ही रह गए सेट जो था वो हक्का भगका रह जाना यानि कि चौप जाना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो यह वह है नो दो ग्यारा हो जाना उसका मतलब होता है वहां से भाग जाना वह चौक जाना वह चौकने लगे और कुट्था सेथ की धूटी पकड़कर आगी खीचने लगा वह कुट्था उसके कुछ बढ़ाना चालता था और जो सेथ था उसकी धूटी पकड़कर वह उसे खीचने लगा सेथ कुट्थे के पीछे पीछे चलने लगे और वह सेथ था वह उसकी सारे को समझ गया और उसके पीछे पीछे वह भी चलने लगा जहाँ चोरों ने माल चीपाया था, वहाँ जाका खुट्टा अपने पेरों से मिट्टी खोडने लगा, वो खुट्टा था, वो खुट्टा सेट को ले गया और जो जमीन जहाँ पे माल उसने गाडे थे, उसे अपने पेरों से वो खोडने लगा, थोड़ा ही खोडने पर सामान निकल आया, जो सेज था, उसने देखा कि वो जमिंग खोडने पर उसका जो सामान था, वो निकल आया, सेज थी कुछी का कोई पार नहीं था, और वो अपने जो माल था, वो देखकर वो बहुत ही कुछ हुआ कि ए कुद्दे ने कितनी अच्छी तरीके से अपनी पाने लगा, यानि कि उसके उपर हाथ, हाथ लगाने लगा, कुद्दे की वखादारी पर वहों मुद्द हो गया, मुद्द होना यानि कि मोहित होना, वो कुद्दे से बहुत ही प्रस्ण नहीं हुए, घर जाकर उसने एक चिथी लिखकर कुद्दे की गले के पत्टे में बावंड कर गहा, कुत्ती भाई, जाओ तुम्हें अपने मालिक लाखा बंजारे के पास, तुम मुक्त हो, वो जो सेथ था, उसने चिथी लिखी, और चिथी में लिखा कि अब ये जो तुम्हारा कुत्ता है, वो मुक्त हुए, बंजारे के पास कुत्ता कुस होकर गया, और अपने मालिक से मिलने के लिए जली-जली भागने लगा, जो कुत्ता था, उसकी जो वफादारी थी, उसने से खूस होकर, जो सेथ था, उसने उसे मुक्त कर दिया, कुत्ती को मुक्त कर दिया, और जो कित्ती थी, वो उसकी गले में रखकर, उसे मुक्त किया, और जो कुत् अगले वीडियो में हम अगला जो पार्थ है यानिकी अगला पैरेग्राफ है वो करेंगे ठीक है अगर आपको यह जो पैरेग्राफ ने करवाए हैं उसमें कुछ ना समझ आया हो तो आप मुझे कर सकते हो तो धन्यवाद